Hey guys, this is Ankit and I welcome you on the channel and this is the recap of Lupin Season 1. कहानी की शुरुआत में हम देखते हैं कि सीरीज का लीड कैरेक्टर आसान अपनी आइडेंटिटी बदलकर पेरेना के नाम से लूवर म्यूजियम में क्लीनर का काम कर रहा होता है और उसकी नज़र वहां रखे नेकलेस पे पड़ती है और उस नेकलेस की अगले हफ्ते बोली लगने वाली है। आसान फिर अपनी एक्स वाइफ क्लेयर से मिलकर उसे एलिमोनी देता है और अपने बेटे राहुल से मिलने की बात करता है। वहां से निकलने के बाद आसान कुछ लोगों से मिलने पहुंचता है जिससे उसने पैसे उधार लिए थे, पर वो पैसे समय पर नहीं चुका पाता और उन्हें अपने प्लान के बारे में बताता है जिसके जरिए वो बहुत से पैसे बना पाएंगे। आसान बताता है कि वो म्यूजियम से नेकलेस चुराने वाला है जिसमें उसे उनकी ज़रूरत पड़ेगी। आसान फिर विंसेंट, केविन और रूडी को एज अ जेनिटर म्यूजियम में कैसे एंट्री दिलवाएगा उसके बारे में बताता है और आगे के प्लान के बारे में समझाता है और आसान उस नेकलेस को खरीदने वाला है जो कि उसके प्लान का हिस्सा है। कहानी फिर उन्नीस सौ पंचानवे से दिखाई जाती है जब आसान अपने पिता बाबाकर के साथ होता है और बाबाकर देखता है कि मिसेस पेलेग्रिनी की गाड़ी खराब हो गई है और बाबाकर मिसेस पेलेग्रिनी के हस्बैंड मिस्टर पेलेग्रिनी की गाड़ी चलाता है और वो मिसेस पेलेग्रिनी की गाड़ी ठीक कर उन्हें घर तक छोड़ देता है। कहानी फिर प्रेजेंट समय में पहुंचती है जहां नेकलेस की बोली शुरू होती है और आसान फिर से आइडेंटिटी बदलकर पॉल सरनिन बनकर ऑक्शन के लिए पहुंचता है और विंसेंट, केविन और रूडी जैनिटर बनकर म्यूजियम में एंटर करते हैं। आगे हमें पता चलता है कि इस नेकलेस को पेलेग्रिनीज ने खरीदा था और फिर 25 साल पहले उनसे इस नेकलेस को किसी ने चोरी कर लिया था और ये पेलेग्रिनीज वही है जिसके लिए बाबाकर गाड़ी चलाता था। आगे फिर पता चलता है कि नेकलेस के चोरी होने के बाद उसके सात जेमस्टोन्स को नेकलेस से अलग कर वर्ल्ड के अलग अलग हिस्सों में भेज दिया गया, जिसके बाद मिस्टर पेलेग्रिनी ने सारे जेमस्टोन्स को ट्रैक कर लिया और आज नेकलेस अपने सारे जेमस्टोन्स के साथ इस म्यूजियम में मौजूद है। और ऑक्शन के लिए मिस्टर पेलेग्रिनी की बेटी जूलियट पेलेग्रिनी म्यूजियम पहुंची है और बचपन में जूलियट और आसान एक दूसरे से मिल चुके हैं। एक तरफ जहां आसान पॉल सनिन बनकर नेकलेस के लिए बोली लगाता है, वहीं दूसरी तरफ विंसेंट, केविन और रूडी म्यूजियम की सिक्योरिटी को संभालते हैं। कहानी फिर से फ्लैशबैक में जाती है जहां हम देखते हैं कि मिस्टर पेलेग्रिनी बाबाकर को पसंद नहीं करता था, पर मिसेस पेलेग्रिनी बाबाकर को आसान के लिए उनके लाइब्रेरी से एक बुक लेने को कहती है और बाबाकर Arsène Lupin gentleman burglar नाम की बुक लेता है। वहीं प्रेजेंट समय में आसान नेकलेस के लिए 60 मिलियन यूरोस की बोली लगाकर नेकलेस को अपने नाम कर लेता है और जूलियट म्यूजियम में होने के बावजूद भी आसान को देख नहीं पाती और जब आसान को बताया जाता है कि जूलियट उससे मिलना चाहती है तो आसान मिलने से इनकार कर देता है। कहानी फिर से फ्लैशबैक में जाती है जहां हम देखते हैं कि मिस्टर पेलेग्रिनी बाबाकर को नेकलेस चुराने के इल्जाम में गिरफ्तार करवा देता है और मिसेस पेलेग्रिनी ये जानते हुए कि बाबाकर ने चोरी नहीं की है वो कुछ नहीं कहती। आसान बाबाकर से मिलने जेल जाता है और बाबाकर उसी वक्त अपने सेल में सुसाइड कर लेता है। बाबाकर के डेथ के बाद मिसेस पेलेग्रिनी आसान से मिल उसकी मदद करना चाहती है, पर आसान मिसेस पेलेग्रिनी से कोई मदद नहीं चाहता। आसान फिर अपने पिता की दी हुई बुक आसन लुपॉन को पढ़ना शुरू करता है और उसके बारे में पढ़ता है कि लुपॉन के पास बहुत से टैलेंट्स है, वो आसानी से अपना वेश बदल कर अपनी आइडेंटिटी चेंज कर सकता है।
60 मिलियन यूरोज अभी तक म्यूजियम को ट्रांसफर नहीं हुए हैं और आसान चाहता है कि जब तक पैसे ट्रांसफर होते हैं उसे नेकलेस सेफ से निकाल कर दिखाया जाए। और जब नेकलेस को सेफ से निकाला जाता है तब विंसेंट और केविन आसान को डबल क्रॉस कर नेकलेस को चुरा कर भाग जाते हैं, पर गाड़ी में कुछ खराबी होने के कारण गाड़ी का एक्सीडेंट हो जाता है और तीनों को पकड़ लिया जाता है। इन्वेस्टिगेशन कर रहे कैप्टन लगुर को ऑफिसर गिडीरा का कॉल आता है और वो बताता है कि नेकलेस को टेस्ट के लिए लैब भेजा जा रहा है और उसे लगता है कि इस चोरी का रिलेशन Arsène Lupin से है, पर कैप्टन उसकी बात पे ध्यान नहीं देता। कैप्टन फिर आसान से कुछ सवाल करता है और उसकी तलाशी लेने के बाद उसे छोड़ देता है। कहानी फिर दो हफ्ते पहले से दिखाई जाती है जब न्यूज में यह बताया गया कि 25 साल पहले चोरी हुआ नेकलेस मिल चुका है और तभी आसान ने नेकलेस को म्यूजियम से चुराने का प्लान बनाया। म्यूजियम में क्लीनर के जॉब से लेकर लुइस पेरेना बनकर विंसेंट से पैसे लेने और इंटरनेट पे पॉल सर्निन की फेक आइडेंटिटी बनाने तक सब कुछ आसान के प्लान का हिस्सा था। आसान ने अपने दोस्त की मदद से नेकलेस की एक कॉपी पहले बनवा ली थी और म्यूजियम में जब आसान की विंसेंट और केविन के साथ झड़प हुई तो उसने असली नेकलेस को डस्टबिन में छुपा दिया था और विंसेंट के हाथ नकली नेकलेस लगा। और फिर आसान क्लीनर बनकर दोबारा से म्यूजियम जाता है और नेकलेस को डस्टबिन से रिकवर कर लेता है। वहीं ऑफिसर गडीरा को पता चलता है कि चोरों के पास से जो नेकलेस मिली थी वो नकली थी और उसे आसान के फेक नेम पॉल सर्निन और Arsène Lupin के नाम में सिमिलैरिटी मिलती है। फिर हम देखते हैं कि आसान अपने बेटे राहुल से मिलने पहुंचता है और उसे Arsène Lupin की वो किताब देता है जो बाबाकर ने उसे दी थी। आसान फिर से अपने दोस्त के शॉप पे जाता है जिसने वो फेक नेकलेस बना कर दिया था। उसका दोस्त बताता है कि उसने ओरिजिनल नेकलेस को चेक किया और इस नेकलेस के जेम स्टोन्स को कभी अलग नहीं किया गया है। और ये सुन आसान कहता है कि इस नेकलेस के बारे में सारे स्टोरीज गलत है और उसके पिता ने कभी चोरी नहीं की और पेलिग्रिनीज ने उसके पिता को फंसाया है और आसान अपने दोस्त को उस नेकलेस से जेम स्टोन्स को अलग करने को कहता है। वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं कि आसान जूलियट को एक लेटर भेज उसे गार्डन में बिना पुलिस के मिलने बुलाता है और उसे नेकलेस का एक जेम स्टोन भेजता है। जूलियट पुलिस को सारी बात बताती है और आसान से मिलने पहुंचती है, जहां उसे पता चलता है कि बाबाकर के बेटे आसान ने वो नेकलेस चुराया था। आसान जूलियट से कहता है कि नेकलेस से जेम स्टोन्स को कभी अलग नहीं किया गया था और बाबाकर ने चोरी नहीं की थी, जिसपे जूलियट कहती है कि ये बात सच है कि नेकलेस से जेम स्टोन्स को कभी अलग नहीं किया गया था और ऑक्शन के हाइप को बढ़ाने के लिए ये स्टोरी बनाई गई, पर बाबाकर ने नेकलेस चुराया था और बाबाकर ने यह कन्फेस भी किया था। और तभी पुलिस आसान को पकड़ने वाली होती है, पर आसान पुलिस को चकमा देकर वहां से निकल जाता है। आसान फिर उस लेटर को पढ़ता है जो उसके पिता ने उसे भेजा था और उसके पिता ने कन्फेस किया था चोरी की बात को, पर उस लेटर में उसे कुछ क्लूज मिलते हैं और उसमें कमिट और लाइब्रेरीज के स्पेलिंग में मिस्टेक्स थे, जबकि उसके पिता कभी स्पेलिंग मिस्टेक नहीं करते थे। research करने पर आसान को पता चलता है कि बाबाकर के साथ जेल में एक बंदा हुआ करता था जिसका नाम कॉमेट था और वो लाइब्रेरी में काम करता था।
कहानी फिर से फ्लैशबैक से दिखाई जाती है जब बाबाकर की मौत के बाद investigating officer lieutenant Dumont Assane को सोशल सर्विसेज भेज देता है। आगे किसी वेल विशर ने आसान का एडमिशन एक अच्छे प्राइवेट स्कूल में करवा दिया है। आगे हमें पता चलता है कि आसान के दोस्त का नाम बेंजामिन है और दोनों स्कूल के दिनों से दोस्त है। आसान कॉमेट से जेल में विजिट नहीं कर सकता क्योंकि वो बहुत बीमार है और अपने सेल से बाहर नहीं निकलता, जिसके बाद आसान तरकीब लगाकर खुद को दूसरे एक प्रिजनर से रिप्लेस कर जेल में जाता है। कैप्टन लगर जूलियट से पूछता है कि क्या जूलियट उस चोर को पहचानती है, पर जूलियट कैप्टन के सवालों का जवाब नहीं देती और उसे सस्पेंड करवाने की धमकी देती है। आसान जेल में पहुंचने के बाद कॉमेट का पता लगाता है और कॉमेट बीमार होने के कारण जेल के हॉस्पिटल में एडमिट है। आसान जिसकी जगह जेल में आया हुआ है वो कुछ लोगों को ड्रग सप्लाई करने वाला था और अब वो लोग आसान से वो ड्रग मांगते हैं। आसान खुद को जेल के हॉस्पिटल में एडमिट करवाने के लिए उन लोगों को उत्तेजित करता है, जिसके बाद वो लोग आसान को स्टैब करते हैं और वो हॉस्पिटल में एडमिट हो जाता है, जहां वो कॉमेट से मिलता है। कॉमेट बताता है कि वो सिर्फ एक बार बाबाकर से मिला था जब वो उसे एक किताब देने गया था और बाबाकर ने कहा था कि एक रोज कोई उस किताब को लेने आएगा और सारे सवालों के जवाब उस किताब में है और वो किताब कॉमेट के सेल में है। आसान कॉमेट के सेल से वो किताब कलेक्ट करता है जिसमें सीक्रेट मार्किंग्स किए गए थे और सारे मार्किंग्स कलेक्ट करने पे उसमें बताया गया है कि बाबाकर इनोसेंट है और उसे मिसेस पेलिग्रिनी ने फंसाया है। आसान दोबारा कॉमेट से मिलने जाता है और कॉमेट चाहता है कि आसान एक बार उसकी वाइफ को स्माइल करवाए और आसान डॉक्टर से कुछ इस तरह बात करता है जैसे कि वो कुछ गलत कदम उठाने वाला है। आसान फिर एक ट्रिक की मदद से सुसाइड अटेम्प्ट करता है और वो डॉक्टर उसे देख लेती है और सबको लगता है कि आसान मर गया है, लेकिन वो बचकर जेल से बाहर निकल जाता है। आसान ये जानने के लिए कि मिसेस पेलिग्रिनी ने उसके पिता को क्यों फंसाया उससे मिलने जाता है, जहां वो बताती है कि उसने बाबाकर को कन्फेशन साइन करने को कहा था ताकि उसके पनिशमेंट को कम करवाया जा सके और लेफ्टिनेंट डुमोन ने उससे ये सब कुछ करने को कहा था क्योंकि उसने सारे अरेंजमेंट्स किए थे। पर बाबाकर की सजा कम नहीं हुई बल्कि उसे स्ट्रिक्ट पनिशमेंट दिए गए और उसने सुसाइड कर लिया। मिसेस पेलिग्रिनी ये भी बताती है कि वो ही वो वेल विशर थी जो बचपन में आसान की मदद करती थी और उसे नहीं पता कि लेफ्टिनेंट डुमोन ने उससे ये सब कुछ क्यों करवाया। आसान फिर कॉमेट के घर जाकर उसकी वाइफ के लिए नेकलेस का एक जेमस्टोन रख देता है जिसे देख वो स्माइल करती है। आगे हम देखते हैं कि आसान लेफ्टिनेंट डुमोन के घर पे कैमरे के जरिए नजर रखे हुए है और फिर वो डुमोन के ऑफिस पे IT का बंदा बनकर पहुंचता है और उसे किसी बहाने से मीटिंग से बाहर बुलाता है और उसे बेहोश कर एक ट्रंक में भरकर ले जाता है। आसान फिर लेफ्टिनेंट डुमोन से दूसरे कमरे से सवाल पूछता है और जानना चाहता है कि उसने बाबाकर को क्यों फंसाया। ड्यूमन कहता है कि उसने किसी को नहीं फंसाया और बाबाकर ने ही चोरी की थी। आसान ने डुमोन के डीप फेक वीडियोस बनाए हैं जिसे वो रिलीज कर देगा अगर डुमोंट ने सच नहीं बताया तो। और फिर डुमोंट को पता चल जाता है कि उसका किडनैप बाबाकर के बेटे आसान ने ही किया है।
डुमोन फिर आसान को विश्वास दिलाता है कि उसने बाबाकर को नहीं फंसाया और बाबाकर ने ही चोरी की थी, जिसके बाद आसान डुमोन को छोड़ देता है। वहीं पुलिस हेडक्वार्टर्स में गडीरा डुमोन के फोन को ट्रैक कर उस वैन तक पहुंचता है जिसके जरिए डुमोन को किडनैप किया गया था, पर ट्रंक में डुमोन नहीं मिलता और ड्राइवर बताता है कि उसने आसान को वहीं छोड़ा था जहां से उसने उसे उठाया था। पुलिस फिर वहां पहुंचती है जहां उन्हें डुमोन मिलता है। गडीरा फिर कैप्टन को बताता है कि पॉल सरनीन, नेकलेस थीफ और डुमोन का किडनैपर एक ही इंसान है और ये भी बताता है कि 25 साल पहले जब नेकलेस चोरी हुआ था उस वक्त डुमोन ने ही वो केस हैंडल किया था। कहानी फिर फ्लैशबैक में जाती है जहां हम देखते हैं कि मिस्टर पेलिग्रिनी ने ही डुमोन से कहा था कि वो मिसेस पेलिग्रिनी से कहकर बाबाकर से कन्फेशन ले, मतलब डुमोन भी मिस्टर पेलिग्रिनी के साथ मिला हुआ है। डुमोन फिर मिस्टर पेलिग्रिनी को कॉल कर उससे मिलना चाहता है और कहता है कि उसे बाबाकर के बारे में बात करना है और ये सब कुछ आसान रिकॉर्ड कर लेता है। आसान फिर मिस्टर पेलिग्रिनी को ड्रोन के जरिए मैसेज सेंड करता है कि वो उसकी सच्चाई को दुनिया के सामने ले आएगा। आसान फिर डुमोन से एक कैफे में मिलता है जहां वो उसे पेलिग्रिनी के बारे में बताने के लिए कहता है। डुमन आसान को फैबियन बैरियोट का नाम बताता है और कहता है कि अगर उसे मिस्टर पेलिग्रिनी को हराना है तो फैबियन से मिले, जो एक जर्नलिस्ट है और उसने लगभग मिस्टर पेलिग्रिनी को पकड़ लिया था। आसान फिर फैबियन की लिखी हुई बुक जिसमें फैबियन ने पेलिग्रिनी के इलीगल बिजनेस के बारे में लिखा था उसे लेकर फैबियन के घर पहुंचता है और उसकी मदद मांगता है ताकि मिस्टर पेलिग्रिनी को हराया जा सके। पर फैबियन पहले तो आसान की मदद करने से इनकार कर देती है क्योंकि पेलिग्रिनी ने फैबियन को तबाह कर दिया है, पर फिर वो आसान की मदद करने के लिए राजी हो जाती है। कैप्टन और गिडीरा डुमोन से मिल उसे बताता है कि नेकलेस थीफ और उसका किडनैपर एक ही बंदा है और गिडीरा डुमोन को बताता है कि नेकलेस थीफ और किडनैपर का Arsène Lupin से कुछ कनेक्शन है। आसान फैबियन से कहता है कि उन्नीस सौ पंचानवे में पेलिग्रिनी ने नेकलेस की चोरी के इल्जाम में उसके पिता को फंसाया था ताकि इंश्योरेंस के पैसे उठा सके, और फैबियन बताती है कि यही वो समय है जब उसकी कंपनी बंद होने के कगार पे थी और इंश्योरेंस के पैसों से उसने दोबारा अपने एम्पायर को खड़ा कर लिया। आसान फैबियन से कहता है कि उन्हें कुछ बड़ा चाहिए पेलिग्रिनी के खिलाफ ताकि उसे हराया जा सके। फैबियन आसान को उसकी न्यूज एजेंसी द ऑब्जेक्टर के ऑफिस से एक वीएचएस टेप लाने को कहती है जिसमें उन्नीस सौ छियानवे की मीटिंग की वीडियो रिकॉर्डिंग है। आसान फैबियन की मदद से ट्रिक के जरिए वो वीएचएस टेप रिकवर कर लेता है। उन्नीस सौ छियानवे में कुआलालंपुर में फ्रेंच एम्बेसी पे टेररिस्ट अटैक हुआ था जिसमें आठ फ्रेंच सिटीजन्स की डेथ हुई थी और उस अटैक के लिए वेपन्स पेलिग्रिनी ने डिलीवर किए थे और उस टेप में उसी का वीडियो है। आसान फिर उस मीटिंग की एक इमेज ट्विटर पे अपलोड कर देता है जिसके बाद पेलिग्रिनी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर बताता है कि कोई उसके जरिए इस देश को बदनाम करना चाहता है और जिसने ये इमेज अपलोड किया है अगर उसके पास प्रूफ है तो अपने आप को सबके सामने लाने को कहता है। फैबियन भी उस कॉन्फ्रेंस में पहुंचती है जहां वो पेलिग्रिनी से पूछती है कि क्या कुआलालंपुर में जो लोग मरे थे उसमें कहीं पेलिग्रिनी का हाथ तो नहीं। फैबियन जब अपने घर जा रही होती है तो पेलिग्रिनी का आदमी उसका पीछा करता है, पर फैबियन उससे बचकर अपने घर पहुंच जाती है। फैबियन फिर आसान से पूरे वीडियो को अपलोड करने को कहती है, पर आसान कहता है कि उसने एक न्यूज़ एजेंसी को कांटेक्ट किया है और वो वहां जाकर वीडियो को लाइव चैनल पे रिवील करेगा। वहीं दूसरी तरफ कैप्टन लग्यूर डुमोंट के पास विटनेसेस के द्वारा आसान के बनाए गए स्केच लेकर पहुंचता है, पर सारे स्केच अलग अलग थे। फिर गडीरा आसान का स्केच डुमोंट के सामने रखता है, पर डुमोंट कहता है कि ये उसका किडनैपर नहीं है और गडीरा को केस से अलग कर देता है। आसान फिर हुलिया बदलकर न्यूज स्टेशन पहुंचता है और जब उस वीडियो को चलाया जाता है तो पता चलता है कि वीडियो को टैम्पर किया गया है और पेलिग्रीनी ने ही वीडियो को टैम्पर करवाया था। पेलिग्रीनी के लोग आसान को पकड़ने पहुंचते हैं, पर वो वहां से बचकर निकल जाता है। फिर हम देखते हैं कि जूलियट अपने पिता को कॉल कर बताती है कि आसान ने ही नेकलेस चुराया था और वो ही वीडियो लेकर आया था न्यूज स्टेशन पे। पेलिग्रीनी फिर उस बंदे को फैबियन के घर भेजता है जिसने उसका पीछा किया था और उससे आसान का एड्रेस मांगता है, पर फैबियन आसान के बारे में कुछ नहीं बताती और फिर वो बंदा फैबियन को मार देता है और जब आसान फैबियन के घर पहुंचता है तो उसे मरा हुआ पाता है। वहीं गेडीरा भी ये जान जाता है कि नेकलेस थी पर वीडियो रिलीज करने वाला बंदा एक ही इंसान है। आगे हम देखते हैं कि फैबियन का मर्डरर लेनार्ड आसान का पीछा करता है, पर आसान उसे चकमा देकर निकल जाता है। आसान फिर अपने बेटे राहुल के बर्थडे पे उसे लुपन का कॉस्ट्यूम गिफ्ट करता है और उसे एट्रीटेट पे लेकर जाता है जहां लुपन का सेलिब्रेशन चल रहा है। और जिस ट्रेन से ये लोग जा रहे होते हैं उस ट्रेन पे फैबियन का मर्डरर भी आया हुआ है। कहानी फिर 2006 की दिखाई जाती है जब आसान चोर हुआ करता था और उसके और क्लेयर के मैरिज में प्रॉब्लम्स चल रहे थे और क्लेयर आसान को बताती है कि वो प्रेग्नेंट है, जिसके बाद आसान सारे दो नंबरी काम छोड़ने का वादा करता है और हमें यह भी पता चलता है कि जूलियट और आसान उस वक्त एक दूसरे के टच में थे। कहानी फिर से प्रेजेंट समय में पहुंचती है जहां आसान लेनार्ड को देख लेता है और लेनार्ड आसान की फैमिली के पास आकर बैठ जाता है। लेनार्ड से बचने के लिए आसान कैप्टन लगूर को पॉल सनिन बनकर मैसेज करता है कि उसकी ट्रेन लू हावर पे रुकने वाली है और उसने बीच कलर की रेनकोट पहनी हुई है, जबकि लेनार्ड ने बीच कलर का रेनकोट पहना हुआ था। जिसके बाद कैप्टन लू हावर के पुलिस को कांटेक्ट करता है और जब आसान और लेनार्ड ट्रेन से बाहर निकलते हैं तो पुलिस लेनार्ड को पकड़ लेती है और उसके पास से नेकलेस का एक जेम स्टोन मिलता है जिसे आसान ने ही लेनार्ड के रेनकोट में डाल दिया था। राहुल एट्रेटाट पहुंचकर लुपॉन का कॉस्ट्यूम पहन घूमने निकल पड़ता है, पर थोड़े देर बाद वो गायब हो जाता है और हम देखते हैं कि जब पुलिस को पता चलता है कि लेनार्ड पॉल सनिन नहीं है तो उसे छोड़ दिया जाता है और लेनार्ड ने ही राहुल को किडनैप किया है। वहीं दूसरी ओर हम देखते हैं कि गिडेरा क्लूज का पता लगाकर आसान तक पहुंच जाता है और यही पहला सीजन खत्म होता है। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मैंने इस तरह के और भी वीडियोस बनाए हैं जिसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें और अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। आगे आने वाले वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाना ना भूलें।